Hello friends, class 10th computer application online classes की सीरीज़ में आज हम चैप्टर टू internet services का डे थर्टीन देखेंगे, जिसमें हम पढ़ेंगे Mobile Technologies. इनफैक्ट पिछले वीडियो में हम सोशल नेटवर्किंग के बारे में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। तो इस वीडियो लेक्चर का हमारा ऑब्जेक्टिव है mobile technologies, their uses, features, advantages and some disadvantages, and why we need mobile technologies. Clear? So friends, uh, let's start today's session. We will discuss first of all what is mobile technologies means, uh, what do you mean by mobile technologies. Through a simple definition, a technology used for cellular communication is known as mobile technologies. देखिए, तकनीक जो भी होती है, तकनीक का इस्तेमाल हम हर जगह करते हैं, किसी न किसी रूप में हम जो है तकनीक यानी टेक्नोलॉजी का यूज़ हम करते रहते हैं जाने या अनजाने में। लेकिन जो टेक्नोलॉजी सेल्यूलर सेल्यूलर कम्युनिकेशन में यूज़ की जाती है, उन सभी टेक्नोलॉजीज़ को हम Mobile Technologies कहते हैं। उन टेक्नोलॉजीज़ को जिनको मोबाइल कम्युनिकेशन में या सेलुलर कम्युनिकेशन में यूज किया जाता है, उन्हें हम Mobile Technologies का नाम देते हैं। वैसे तो बहुत सारी ऐसी टेक्नोलॉजीज़ हैं जो सेलुलर कम्युनिकेशन में यूज की जाती हैं, लेकिन here we will discuss only four mobile technologies like 3G, 4G, MMS and SMS. So guys, now we are going to discuss these four mobile technologies one by one. First of all, we will talk about 3G, that means third generation. देखिए, मोबाइल जब कभी बना होगा उसमें पहले टाइम में कोई टेक्नोलॉजी यूज की, की गई होगी। तो जब भी कोई चीज़ ईजाद होती है, बनाई जाती है, तो उसको टाइम टू टाइम मॉडिफाई किया जाता है, टाइम टू टाइम उसके, उसमें फीचर्स को इंक्लूड किया जाता है, उसकी टेक्निक को बढ़ाया जाता है, टेक्नोलॉजीज़ को मजबूत किया जाता है।
जब जब टेक्नोलॉजी इम्प्रूव होती है, जब जब उसकी मजबूती को बढ़ाया जाता है, टेक्नोलॉजीज़ को एक स्ट्रॉन्ग बनाया जाता है, तो उस टाइम पीरियड को, जिस टाइम पीरियड में उसको उसकी फीचर्स को बढ़ाया गया, उसकी टेक्नोलॉजीज़ को इंक्लूड किया गया, उस टाइम पीरियड को हम एक जनरेशन का नाम दे देते हैं। ओके, इससे पहले हम 3G पढ़ रहे हैं, मीन थर्ड जनरेशन। इससे पहले टू जनरेशन Mobile Technologies की आ चुकी थी, 1G and 2G। First generation में कुछ और टेक्नोलॉजी यूज की गई होंगी, उसको इम्प्रूव करके, उसको मॉडिफाई करके या उसमें वो कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स उसमें ऐड करके 2G को लाया गया और 2G में को जो अपग्रेड करके 3G को लाया गया। तो ये जनरेशन से मतलब क्या है, जो Mobile Technologies की जनरेशन, पहले फर्स्ट जनरेशन, सेकंड जनरेशन, ये आपकी थर्ड जनरेशन है। क्लियर? तो third generation of wireless mobile communication technology that is upgraded for 2G। ये 2G का अपग्रेडेड जनरेशन है, मतलब 2G में जो भी फीचर्स होंगे, जो भी उसकी स्ट्रॉन्ग पॉइंट होंगे, स्ट्रॉन्ग टेक्नोलॉजीज होगी, उसी को डेवलप किया गया, उसको और सुधार सुधार करके, मॉडिफाई करके, उसको और अच्छा बना बना करके उसको दोबारा से इम्प्लीमेंट किया गया, उसका नाम दे दिया थर्ड जनरेशन, क्योंकि टाइम पीरियड चेंज हो गया, क्योंकि उसमें टेक्नोलॉजी इंप्रूव हो चुकी है। तो ये जो है 2G का अपग्रेडेड वर्जन है, सॉरी अपग्रेडेड जनरेशन है। क्लियर? अच्छा, इसमें ऐसा क्या इंक्लूड किया गया होगा, इसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं? To find application in wireless, यानी कि इसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, एप्लीकेशंस को फाइंड कर सकते हैं वायरलेसली, क्योंकि मोबाइल जितने भी होते हैं मोस्टली वायरलेस टेक्नोलॉजी पर डिपेंड करते हैं, वायरलेस टेक्नोलॉजी को डिनोट करते हैं जितने मोबाइल्स होते हैं, विदाउट वायर्ड कम्युनिकेशन ये आपके वर्क करते हैं। तो क्या क्या कर सकते हैं इससे? वॉइस टेलीफोनी, भाई मोबाइल का सबसे मेजर रोल तो यही होता है कि आप जो है उससे जो फ़ोन कॉल पे बात करें, तो ये एक जो है यूज़ होता है, हो सकता है। नेक्स्ट इंटरनेट एक्सेस, इससे हम इंटरनेट भी एक्सेस कर सकते हैं, वीडियो कॉल कर सकते हैं एंड मोबाइल टीवी भी चला सकते हैं 3G से। क्लियर? आ, ये सब जो है देखिए वीडियो कॉल और मोबाइल टीवी और इंटरनेट एक्सेस। इंटरनेट एक्सेस खोल कर लिया जाता लेकिन इतना नहीं। तो ये तीन चीज़ें जो 2G या 1G टेक्नोलॉजी में इतना पॉसिबल नहीं था, लेकिन 3G में ये पॉसिबल हुआ, इसीलिए टी जी, 3G को इम्प्लीमेंट किया गया। यानी इसका जो फ्रिक्वेंसी रेट है वो हाई कर दिया, यानी 2G का जो फ्रिक्वेंसी रेट है वो हाई कर दिया गया, और इसकी वजह से हमें एक अच्छा इंटरनेट एक्सेस मिला एंड हम वीडियो कॉल भी कर सकते थे और मोबाइल टीवी भी चला सकते हैं। Why is important 3G implementation in a life? Let's see through some advantages. It provides faster data transfer rate as compared to 2G, at least 144 kilobit per second to 2 megabit per second. ये इसलिए भी इम्पोर्टेंट हो गया इम्प्लीमेंट करना क्योंकि इसकी जो ये जो टेक्नोलॉजी है ये जो फास्टर डेटा ट्रांसफ़र रेट देती थी, यानी कि 2G से ज़्यादा फास्ट डेटा इसमें ट्रांसफ़र हो सकता था, हो सकता है। क्लियर? कितना, यानी कि इसकी जो अगर इंटरनेट एक्सेस की बात करें, ठीक है, इंटरनेट एक्सेस की बात करें तो 144 किलोबिट पर सेकेंड से 2 मेगाबिट पर सेकेंड तक इसकी स्पीड गो थ्रू करती थी। क्लियर? नेक्स्ट है हाई स्पीड इंटरनेट एक्सेस। भाई जब देखिए ज़्यादा जहाँ जहाँ पर डेटा ट्रांसफ़र रेट ज़्यादा होगा वहाँ पर इंटरनेट एक्सेस जो होगा उसकी स्पीड भी फास्ट होगी। तो डेटा ट्रांसफ़र रेट पर डिपेंड करती है इंटरनेट एक्सेस की स्पीड। अच्छा, कुछ डिसएडवांटेजेस भी हैं। डिसएडवांटेजेस क्या हैं भाई? पहले क्या होता था, टू जी वन जी जो फ़ोन थे आते थे, जो टू जी या वन जी को सपोर्ट करते थे वो सस्ते मिल जाते थे। क्लियर? तो ये एक डिसएडवांटेज है कि रिक्वायर 3G कंफर्टेबल हैंडसेट, कि आपको अगर 3G चाहिए, 3G कनेक्शन चाहिए या 3G टेक्नोलॉजी चाहिए तो आपके पास ज़रूरी है कि 3G कंफर्टेबल हैंडसेट होना चाहिए। सारे हैंडसेट जो है 3G को सपोर्ट नहीं करते, कुछ 1G को करते हैं, कुछ 2G को करते हैं, कुछ 4G को करते हैं। ठीक है, 4G तो हम आगे डिस्कस करेंगे। तो अगर 2G फ़ोन आप 2G कंफर्टेबल फ़ोन आपके पास है तो आप 3G टेक्नोलॉजी का यूज़ नहीं कर सकते। अगर आपको 3G यूज़ करना है तो आपके पास ज़रूरी है कि 3G कंफर्टेबल हैंडसेट होना चाहिए। क्लियर? नेक्स्ट है पावर कंजप्शन इज़ हाई, यानी कि जितने भी 3G कंफर्टेबल फ़ोन्स होते हैं या हायर होते हैं वो पावर ज़्यादा कंज्यूम करते हैं। मतलब पहले 1G फ़ोन होता था, एक बार चार्ज कर लिया एक हफ्ते तक वो चलता रहता था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। जो 3G या 4G फ़ोन्स होते हैं उनको डेली चार्ज करना पड़ता है। क्यों? क्योंकि वो पावर कंजप्शन का हाई होता है और उनको ऑपरेट करने के लिए, चलाने के लिए ज़्यादा पावर की ज़रूरत होती है।
इसलिए उनका बैटरी बैकअप कम रहता है। क्लियर? तो power consumption is high, power की प्रॉब्लम है, ये एक डिसएडवांटेज है 3G टेक्नोलॉजी का, इससे जो हैंडसेट आपकी पावर ज़्यादा कंज्यूम करते हैं। नेक्स्ट आपका required closer base station which is expensive, यानी कि 3G के लिए जो बेस स्टेशन है जहाँ से हमारा मोबाइल फ़ोन के नेटवर्क जो है ट्रांसफ़र होते हैं एक जगह से दूसरी जगह के बीच या दो मोबाइल के बीच में जो कम्युनिकेशन होता है वो बेस स्टेशन के थ्रू होता है, जिसको हम एक्सेस पॉइंट कहते हैं। तो ये एक्सेस पॉइंट आपके जितना क्लोज़र होंगे उतनी जो है फ्रीक्वेंसी हाई होगी, और फ्रीक्वेंसी हाई होगी तभी आपकी जो स्पीड है वो भी हाई होगी। क्लियर? कभी कभी देखा होगा कि जब हम फ़ोन कॉल पे बात करते हैं तो बीच में क्या होता है कि हमारी फ़ोन कॉल कट जाती है। तो वो क्यों क्यों होता है? क्योंकि बेस स्टेशन दूर होने की वजह से जो फ्रिक्वेंसी है उसका लेवल लो हो जाता है, जिसकी वजह से जो स्पीड कम हो जाती है, नेटवर्क क्वालिटी घट जाती है और हम अच्छे से बात नहीं कर पाते, हमारे बीच में कॉल ड्रॉप हो जाती है। क्लियर? जो कि एक्सपेंसिव है, ज़्यादा बेस स्टेशन लगाओगे तो वो एक्सपेंसिव होगा। तो ये डिसएडवांटेजेस हैं जो है 3G टेक्नोलॉजीज़ के। क्लियर? तो देखिए अब आगे देखते हैं कि 4G टेक्नोलॉजीज़ क्या हैं। 3G हम पढ़ चुके हैं जी, 4G टेक्नोलॉजी देख लेते हैं। तो 4G मीन्स फोर्थ जनरेशन, हम जनरेशन की बात कर रहे थे, वो टाइम पीरियड ख़त्म हो गया। अब जो लोगों को ज़्यादा स्पीड चाहिए तो 3G को ही अपग्रेड कर दिया गया। It is an upgraded technology of 3G with higher data transfer rate up to 150 Mbps to 1 Gbps। भाई अब तो ज़्यादा स्पीड की ज़रूरत है लोगों को, तो 3G को क्या कर दिया गया, अपग्रेड कर दिया गया। किस फीचर के साथ अपग्रेड किया गया कि उसका जो फ्रीक्वेंसी रेट को बढ़ा दिया गया और डेटा ट्रांसफ़र रेट को बढ़ा दिया गया। कितना कर दिया गया, 150 यानी 150 megabyte per second, megabit per second, sorry megabyte per second से 1 गीगाबाइट पर सेकंड तक कर दिया गया। यानी कि लीज्ड लाइन तक जो है मेगाबिट पर सेकंड और जो हायर होते हैं वो आपके 1 जीबी तक चला जाता है। तो ये फीचर इसमें ऐड करके 3G को अपग्रेड कर दिया गया, नाम रख दिया फोर्थ जनरेशन, क्योंकि टाइम पीरियड चेंज हो गया। अब जो ज़माना किसका है, हाई स्पीड का है। तो इट वाज इंट्रोड्यूस, देखिए इंट्रोड्यूस कब हुआ था, 2010 और 11, कोई कहीं जगह कई जगह पर 11 मिलता है, कहीं जगह पर 10 मिलता है। ठीक है, तो आप इन दोनों को इस तरह से पढ़ना है, 10 टू 11। ठीक है, 10 से 11 के बीच में इसको इंट्रोड्यूस किया गया था। आ, जो 4G हमारा जो टेक्नोलॉजीज है ये टू कैटेगरी में आया था। फर्स्ट वन LTE, इसका फुल फॉर्म होता है लॉन्ग टर्म इवैल्यूएशन। आपने देखा होगा मोबाइल फ़ोन पर जब हम इंटरनेट डेटा ऑप्शन को ऑन करते हैं तो वहाँ पर जो है आ, क्या लिखा आता है, वोल्ट LTE, इस तरह से कुछ लिखा लिख करके आता है। तो ये four G volt, sorry four G volt LTE लिखा आता है। तो ये क्या है, ये 4G 4G टेक्नोलॉजी का क्या है, मतलब ये एक कैटेगरी है 4G की, ठीक है। तो L T long term evaluation, तो ये थोड़ा सा फास्ट और स्टैंडर्ड टेक्नोलॉजीज़ है 4G के अंदर। 4G कुछ क्वेश्चन ये बनता है कि 4G L T G L T E same है, बिल्कुल सेम है, लेकिन 4G L T E का मतलब है दोनों कंबाइंड होकर जब काम करते हैं तो स्पीड और ज़्यादा मिलती है, उसकी फ्रिक्वेंसी रेट हायर हो जाता है, ठीक है। तो दूसरा है WiMAX, world wide interoperability for microwave wave access. तो माई वाईमैक्स जो है वो भी आपका 4G की कैटेगरी है, उसको भी 4G यानी फोर्थ जनरेशन में ही इसको लाया गया था। एल टी और वाईमैक्स को दोनों ही आपकी जो है फोर्थ जनरेशन की टेक्नोलॉजीज़ है, क्लियर। इसके बाद हम देख लेते हैं नेक्स्ट जो Mobile Technologies है हमारी MMS। हाँ ओके, तो इसके फीचर्स ऑफ फोर्थ जनरेशन के फीचर्स हैं कुछ, मतलब कि आ, आपका जो फोर्थ जनरेशन है उसके क्या फीचर है, उससे हम क्या क्या कर सकते हैं। तो इसमें सबसे पहला मोबाइल मल्टीमीडिया, यानी कि मोबाइल मल्टीमीडिया का मतलब कि ये होता है कि इससे टेक्स्ट है, ग्राफिक है, ऑडियो है, वीडियो है, ग्राफ्स है, फोटोज हैं, ये आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं 4G नेटवर्क कनेक्शन के थ्रू ईजी एंड और आसान तरीके से और कम समय में कर सकते हैं। एनी टाइम एनी वेयर, इसको कहीं पर भी किसी वक्त आप इसको यूज़ कर सकते हैं। ग्लोबल मोबाइल सपोर्ट, यानी ग्लोबल मोबाइल सपोर्ट को भी ये सपोर्ट करता है। इंटीग्रेटेड वायरलेस सॉल्यूशन, जो इंटीग्रेटेड जो वायरलेस कनेक्शन है उसका इंटीग्रेटेड सॉल्यूशन भी ये देता है। कस्टमाइज पर्सनल सर्विसेज, जितनी पर्सनल सर्विसेज यानी कि अपना नेटवर्क बनाना है, वीपीएन वगैरह, तो आप इससे इस तरह की जो पर्सनल सर्विसेज है उसको आप कस्टमाइज कर सकते हैं। नेक्स्ट वन है एडवांटेजेज ऑफ 4G। इसका एडवांटेजेस क्या है, क्या फ़ायदे हैं 4G टेक्नोलॉजीज़ को बनाने के, कुछ फ़ायदे तो होते हैं, तो फ़ायदे क्या हैं? तो पहला फ़ायदा, पहला एडवांटेज इसका ये है फास्टर डेटा ट्रांसफ़र रेट। देखिए इसका डेटा ट्रांसफ़र रेट बहुत ज़्यादा हाई होता है, क्लियर। 150 से 1 जीबी तक इसको हम यूज़ कर सकते हैं। मोबाइल वेब एक्सेस, यानी कि वेब ब्राउज़र वगैरह इंटरनेट एक्सेस आप कर सकते हैं आसान और ईजी और हाई इंटरनेट एक्सेस स्पीड से। नेक्स्ट है हाई डेफिनेशन मोबाइल टीवी, यानी मोबाइल टीवी हम चलाते हैं, 3G में भी मोबाइल टीवी चलाते थे, 4G में भी मोबाइल टीवी चलाते हैं, लेकिन दोनों में कंपैरिजन करें तो क्या डिफरेंस निकल करके आएगा कि इसमें हाई डेफिनेशन यानी कि एच डी, जिसको हम शॉर्ट में बोलते हैं, एच डी क्वालिटी में हम इसको देख सकते हैं। और एक और फ़ायदा है 4G का कि इसमें जो लगभग टू जी बी की मूवी मात्र 20 सेकंड में जो है डाउनलोड हो सकती है, इतना हायर रेट होता है क्लियर 4G नेटवर्क का, क्लियर। नेक्स्ट है it is faster than other technology like 2G और 3G। ये तो कहने वाली बात ही नहीं है, ठीक है, क्योंकि इसको बनाया गया, इम्प्लीमेंट किया गया तो 2G 3G को इम्प्लीमेंट किया गया था, तो ये आ, वैसे ही हमें पता है कि वही फास्टर तो होगा ही अदर टेक्नोलॉजी से। तो ये सारे इसके फ़ायदे हैं। सबसे मेन तो एडवांटेज ये रहता है कि हायर डेटा ट्रांसफ़र रेट और आ, क्या बोलते हैं इसको, मोबाइल मल्टीमीडिया एक फीचर है, उसके उसके लिए भी ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है। कुछ डिसएडवांटेज हैं जो आपके 3G के हैं, सेम उसी उसी तरह के आपके कुछ 4G के भी डिसएडवांटेजेस है। जैसे देखेंगे हम पावर कंजप्शन इज़ हाई, इसका भी पावर कंजप्शन हाई होता है, ये 3G से भी ज़्यादा हाई होता है पावर कंजप्शन इसका। देखिए टेक्नोलॉजी जितनी ज़्यादा बढ़ेंगी उतनी ज़्यादा पावर की ज़रूरत होगी, तो power consumption is the major disadvantage of all two generation like 3G and 4G। Okay, expensive data prices, देखिए डेटा प्राइजेस इसके एक्सपेंसिव होते हैं। पहले 2G का डेटा कराते थे भाई सौ रुपये में हो गया, ठीक है, आपको पूरे महीने के लिए डेटा यूज़ करने के लिए मिल गया, इतने एम बी इतने जी बी आपको मिलता है, आज भी मिलता है। लेकिन जब 4G data plan price करेंगे वो थोड़ा एक्सपेंसिव होते हैं। जो काम सौ रुपये में हो रहा था वो सीधे दो सौ रुपये में हो रहा है या डेढ़ सौ में हो रहा है, ठीक है, कितने महंगे जो है प्राइजेज हो गए हैं। तो 4G डेटा के जो प्राइजेज होते हैं वो ज़्यादा एक्सपेंसिव होते हैं, ये इसका डिसएडवांटेज है, हर कोई इसको आसानी से अफोर्ड नहीं कर पाता। नीड्स कॉम्प्लेक्स हार्डवेयर, देखिए हार्डवेयर की ज़रूरत होती है, तो इसमें जो हार्डवेयर होते हैं वो कॉम्प्लेक्स होते हैं। मतलब इस कहने का मतलब ये है कि आपका जो फ़ोन है वो एक तो 4G कंफर्टेबल होना चाहिए, क्लियर, 4G कंफर्टेबल होना चाहिए, तो इसके जो हार्डवेयर होते हैं कॉम्प्लेक्स हो जाते हैं, ठीक है, उनको कॉम्प्लेक्स बनाया ही गया है हार्डवेयर को जानबूझ करके, ठीक है, ताकि आसानी से चीज़ों को समझा जा सके, ठीक है। तो नेक्स्ट आपका जो Mobile Technologies है आपका MMS, कई बार आपने MMS का नाम सुना होगा मूवीज़ वगैरह में, अदर इधर कहीं पर भी। तो आज हम देखेंगे कि एक्चुअल में MMS होता क्या। आपने कभी-कभी देखा होगा एक तरह का क्राइम भी हो जाता है कि MMS बना लिया, अपलोड कर दिया, इधर उधर की बातें हमने सुनी होंगी। तो आज हम देखेंगे कि M M S actually होता क्या है। MMS होता है एक मल्टीमीडिया मैसेजिंग सर्विस होती है। ये एक ऐसा स्टैंडर्ड वे है जिसके थ्रू हम मैसेज को सेंड करते हैं और जिस जिस मैसेज में इंक्लूड होता है मल्टीमीडिया कंटेंट, ठीक है, जिसको हम एक मोबाइल से, ठीक है, एक मोबाइल से किसी सेलुलर सेलुलर नेटवर्क के थ्रू उसको सेंड करते हैं। मीन्स क्या है इसका कि मल्टीमीडिया सर्विस, यानी कि ऐसी मल्टीमीडिया मैसेजिंग सर्विस, यानी कि MMS एक ऐसी सर्विस है, ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसके थ्रू हम मल्टीमीडिया मैसेज को सेंड कर सकते हैं। मल्टीमीडिया क्या होता है, मतलब जिसमें इमेज हो, ग्राफिक्स हो, साउंड हो, ऑडियो हो, वीडियो हो, ये सारी चीज़ें उसमें इंक्लूड हो, ऐसा मैसेज मल्टीमीडिया मैसेज कहलाता है। और ये किसी खास सर्विस के थ्रू, किसी खास टेक्नोलॉजी के थ्रू जो है इसको सेंड किया जाता है इस तरह के मैसेज को, उसी खास टेक्नोलॉजी को हम क्या कहते हैं, MMS कहते हैं। क्लियर। अच्छा, देखेंगे कि MMS के थ्रू कौन-कौन से कंटेंट हम शेयर कर सकते हैं, सेंड कर सकते हैं। देखिए इसमें आप टेक्स्ट कर सकते हो, पिक्चर्स कर सकते हो, ग्राफिक्स कर सकते हो। इसमें कम से कम अप टू 40 सेकंड, यानी कि 40 सेकंड तक की वीडियो आपके पास है तो वो आप MMS टेक्नोलॉजी के थ्रू सेंड कर सकते हो। थर्ड है इसका slide show of multiple images, बहुत सारी इमेजेस हैं उसका स्लाइड शो आपके पास है तो वो आप MMS के थ्रू सेंड कर सकते हो। कोई ऑडियो आपके पास है वो भी आप इसके थ्रू सेंड कर सकते हो। क्लियर।
ओके, तो एमएस में सिर्फ इतना ही है कि एक बार और समझ लीजिए, एमएस एक ऐसी मल्टी टेक Mobile Technologies है जिसके थ्रू हम मल्टीमीडिया मैसेज को सेंड कर सकते हैं over cellular network through mobile phone. Okay, इसके बाद हम देखेंगे नेक्स्ट टेक्नोलॉजीज SMS. Clear. देखिए SMS और MMS दोनों ही सेम होते हैं, लेकिन थोड़ा सा मेजर डिफरेंस इतना है SMS एंड एमएस में कि एमएस एक ब्रॉड मैसेज है, एक बहुत बड़ा मैसेज उससे हम भेज सकते हैं जिसमें हम वीडियो भी वीडियो तक उसमें जो है ट्रांसफ़र हो सकती हैं। लेकिन SMS का जो फुल फॉर्म होता है शॉर्ट मैसेज सर्विस से जो मैसेज भेजे जाते हैं, सिर्फ शॉर्ट मैसेज, बहुत छोटे मैसेज भेजे जाते हैं जिसका एक कुछ लिमिट होता है। एमएस का कोई लिमिट नहीं होता, इसका लिमिट होता है। आ, ये एक ऐसा वे है जिसके थ्रू हम टेक्स्ट मैसेज को सेंड कर सकते हैं, ठीक है, केवल टेक्स्ट मैसेज को, इसमें ऑडियो, वीडियो, इमेज, ग्राफ्स वो सब इंक्लूड नहीं कर सकते, केवल आप टेक्स्ट मैसेज SMS के थ्रू भेज सकते हो, ठीक है। की पॉइंट्स क्या है इसके, क्या क्या जिससे सेंड कर सकते हैं। देखिए इसमें जो हम जो टेक्स्ट मैसेज भेजेंगे उसकी एक लिमिट होती है, यानी कि we can send up to 160 characters. केवल एक मैसेज जब आप सेंड कर रहे हो किसी दूसरे मोबाइल फ़ोन पर सेलुलर नेटवर्क के थ्रू, तो आपका जो मैसेज होगा उसमें 160 करेक्टर से ज़्यादा नहीं होने चाहिए। क्लियर, 160 करेक्टर से अगर ज़्यादा है तो आप SMS के थ्रू भेज तो सकते हैं, लेकिन वो जो मैसेज है आपका चंक्स में टूट करके जाएगा, ठीक है, ब्रेक हो जाएगा वो छोटे छोटे चंक्स में। 153 का एक चंक्स होता है, उसमें वो टूट करके जाएगा, दो तीन मैसेज बन जाएंगे उसके, ठीक है। दूसरा, it was originally created for phones that support GSM, यानी कि सबसे पहले जो इसको इंट्रोड्यूस किया गया था ये उन फ़ोन्स के लिए किया गया था जो जीएसएम सर्विस को सपोर्ट करते करते थे, मतलब global system for mobile communication को सपोर्ट करते थे, उनके लिए इसको बनाया गया था। उसके बाद अब मोस्टली जितने भी फ़ोन्स हैं, चाहे वो आपके किसी भी तरह के फ़ोन्स फ़ोन्स हो, जीएसएम हो, सीडीएमए हो और टीडीएमए हो, कोई भी तरह के कम्युनिकेशन को सपोर्ट करते हैं, सभी में जो है आपका SMS सर्विस और एम एम एस तो सब में नहीं मिलती, लेकिन SMS सर्विस सभी में आपको मिलती है। ओके गाइस, तो ये था आज का topic mobile technologies. So students, आज का ये इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक था, डे थर्टीन, इस, इस चैप्टर टू का ये लास्ट टॉपिक था। तो आज इस वीडियो लेक्चर में चैप्टर फोर आज फिनिश हो जाता है। सो स्टूडेंट्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए नए चैप्टर के साथ। Thank you.